आज हम आपको गुजरात की एक special dish बाकरवडी बनाना बतला रहे हैं बाकरवडी बनाने के लिए पहले हम परत की सामगरी बतलाएंगे और उसे कैसे बनाना यह बतलाएंगे परत के लिए हमें चाहिए मैदा बेशन सूजी हल्दी पाउडर नमग अब इसको कितना कितना लेना है वह मैं आपको बतला रही हूं इसके लिए यह देखिए मैंने छोटी कटोरी ली है इसमें हम लेंगे दो कटोरी मैदा लिए अब इसमें हम डालेंगे आदा कटोरी बेसं झालेंगे 1 कटोरी सूजी डालने से भाकार वड़ी बहुत क्रिस्पी बनती है ऐसमें डालेंगे 1 कटोरी सूजी दालेंगे एक चुथाई तीस्पून देख रहा है हल्दी पाउडर एक तीस्पून नमग अच्छी तरह हाथ से इस तरह मिला आदेंगे अब इसमें डालेंगे जिस कर्टोरी से हमने मैदा और बेशन सुजी ना पाथ उसी से हम घी मलब टेल लेंगे देखिए आधी कर्टोरी से जरासी जाना लब एक चौथाई कर्टोरी हमने रिफाइन डाल इसमें डाना है इसे भी हम अच्छे तरह मिलाएंगे कि यह देखिए इस तरह हमने समेच्छी तरह से मैदे बेशन और सुजी में घी मिलाकर एक सारका कर लिया है अब इसको पानी डालके इसका अटा लगा लेंगे पानी हम बहुत थोड़ा-थोड़ा हाथ में लेकर डालेंगे नहीं तो यह गिला हो जाएगा तुरह देख रहा ह हम थोड़ा-सा हाथ पानी लिया तो इसका इस तरह से हम इसको गोट लेंगे जैसे हम पूरी का आटा लगाते हैं बिल्कुल इसका आटा भी हमें उसी तरह लगाना है देखिए फिर थोड़ा-सा और पानी डालेंगे आ इसको कि अ देखिए इस तरह का हमने आटा मैदा बूत लिया है और इसको दस मिनट के लिए एक प्लेट से ढखकर रख देंगे इसको दस मिनट के लिए प्लेट से ढखकर रख दिया है में है अब हम आपको बागरवड़ी का मसाला बनाना बतला रहे हैं खाड़वड़ी का मसाला बनाने के लिए चाहिए मुथनी का पाओडर सौंप पाउडर, धन्या पाउडर, पुदीने का पाउडर, जीरे का पाउडर, अजवाइन का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, तिल का पाउडर, हींग, काला नमक, नारियल पाउडर, खर्भुजे के बीच का पाउडर, इमली का पल्स, काला नमक, एक बॉण लेंगे, और उसमें हम डालेंगे, ये दो टेवल स्पून, मुंफली का पाउडर है, मुंफली को पहले आप भून लिजे, उसका छिलका उतार के इस तरह से उसे मिक्सी में पीस लेंगे, इक पाउडर एक टीस्पून है, दो टीस्पून नारियल पाउडर है, आप ताजा नारियल भी कद्दू कस करके डाल सकते हैं, दो टीस्पून सौप पाउडर है, दो टीस्पून तील है, आधा टीस्पून जेरा पाउडर है, एक टीस्पून पिसी धनिया पाउडर है आधा टीस्पून पुदीने का पाउडर है एक टीस्पून अजवाईन है यह सबको मैंने निकसी में डालकर पीस लिया था अधिसमें हम डालेंगे काला नमक नमक थोड़ा कम डालेंगे दियो कि परत में भी आमने नमक डाला है इसलिए हम इसमें एक टीस्पून नमक डालेंगे और इसमें हम डालेंगे एफ टीजपून हिंका पाउडर ऐसे तरह चम्मा से हम मिला लेंगे तो ऐसे चम्मा से मिला लेंगे देखें दस नट हो गया है आटा को जो हमगूर कर रखे ते इस तरह त्यार हो गया है मुलायम थोड़ा हो गया है इसलिए इसको दस नट के लिए रखा जाता है कि थोड़ा है अच मुलायम हो जाए तो इसको कड़ा है ना अज़सके देखें एक बरोबर इतने वड़ी बड़ी लेंगे इस तरह से गोल घुमा कर इसका पेड़ी बड़ी जितना हमने मैदा बेसान और सूजी लिये थे उसके पांच लोई तया होगी एक लरावर पांच बोड़ी मैंने इसकी बना ली है इसको हम डे लेंगे अब हलका सा मैदा इसमें डस्ट करेंगे सुखा मैदा इस तरह से इसमें डस्ट करेंगे इसको बहुत कतला भी नहीं बेलना है और बहुत मोटा भी नहीं बेलना है तक हम भाकर वड़ी भारेंगे तयार करेंगे तो गैस पर कड़ाई जोरके तेल गरम करने के लिए रख देंगे इस तरह का हमने इसको बेल लिया है यहना बहुत मोटा है ना पतला है और इसे हम लगाएंगे इनली का परस इनली को आप पानी में भीवो दीजे और इसको चान कर इस तरह से इसका परस निकाल दीजे इसको लगाने से क्या होता है जो हम भाकर वड़ी का मसाला लगाएंगे वह अच्छे तरह इसमें चिपाग जाएगा अब सिना मसाला पैयार किया थे तरह से लगाएंगे अब लेकिसा है ता से अ अ बिए इस तरह से मसाला चारो तरफ पूरी के फैला लिया है उसको धीर दिने हम गेर रोल कर लिए उसको अब दोगाएंगे अब शुता चाटा पीस लेंगे और अश्या मूठे से दवाते जाएंगे इमली का रस लगाने से मसाला अच्छी तरह पूरी में चिपाग गया है तरह इसको रोल करते हुए ऐसे दीस सभी ऐसे उंगली की सहता से दवाते जाएंगे हर मोड़ते जाएंगे रोल करते जाएंगे और उंगली से हम दवाते जाएंगे अच्छी तरह रोल हो गया देखने मसाला भी कहीं से नहीं गिर रहा है अच्छा है तो इसको हलका सब बेलन से दवाते हुए ऐसे बेल भी सकते हैं एक बार बबस आप ऐसे बेलन इसमें चला दीजिए आपको आपकर वड़ी का मसाला कहीं सभी नहीं गिरेगा और इसको अब यह बरेव मसाले को कॉर्ण फ्लोर को घोल कर मैंने रख लिया मैदा या बेशन कुछ भी घोल लिजाए इस तरह से मैंने कॉर्ण फ्लोर घोला है इसको यह कटी वी भाकर वड़ी को इसमें इस तरह से सबको हम एक साब ऐसे अलग कर दुबा दिया है वह पहले से गर्म तेल में हम इसको तेल पहले बहुत तेज गर्म कर लेंगे इसको गयस की आँच को कम करके यह सब्सक्राइब बढ़ेगे वाकर वड़ी को इसमें दाल जोने है पॉन्फोर में दुबात लाने से इसका मसाला जो है बाहर निकलता नहीं है और कढ़ाई का तेल भी लेंदा नहीं होता इसको प्रम सकांब 5-7 मिनट दिमी आज पर तलेंगे तेज आज को चलने से यह क्रिस्पी नहीं होगी भाकर वड़ी इसलिए इसको पहले तेल को तेज गरम करेंगे तिर उसके बाद इसको दीमा कर देंगे इसको इस तरह से हम पलट नहीं देख रहे हैं आप कढ़ाई में बिल्कुल भी मसाला भाकर वड़ी का बाहर निकलकर नहीं चलना है और इसको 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 बेला था इसमें इंदी का रस लगाया दो टेवल स्कून आप इंदी का रस लगाएंगे तो इंदी से इस तरह फ्यला देंगे अब इसमें हम डालेंगे तीन टेवल स्कून बाकर वड़ी का जो मसाला बनाते है उससे इस तरह से हम फ्यला देंगे इस तरह से भाकर वड़ी में चीनी पड़ती है तो बहुत लोगों को मिठा पसंद नहीं है अब मुझे भी पसंद नहीं है इसलिए हम इसमें चीनी में डाने है यदि आपको मिठा पसंद हो तो आप इसमें दो टेवली स्पून चीनी पीशी हुई डाल सकते है देखिए इस तरह से इसको हम फोल्ड करेंगे उंगली से दवाते हुए कितनी आसानी से यह फोल्ड हो जा रहा है इसमने फोल्ड कर लिया थय।कन बन्सका इंड रहा है जाल को है मुंदे रहा है यहा है तो है इसिप्ट्ल आपको ते लग बन्सकी होधी खेलानी सॉ जाल गई है। ब्राउन हो चुकी है, अभी से हम निकाल लेङे। उके इसों हुधया कीछन तबल में निकाल ŁAAGT नाएंगे। इस तरह से साइड में कर देएंगे, तरीक या तरीक टेल इसका कख़ाही में ही निकल जाएंगे hea इसी तरह हम सभी भाकर वडी को तयार करके तल लेंगे गयास को बंद कर दिया और इसके हम अच्छे सी प्लेटिंग करेंगे जो हमने भाकर वडी तली थी उसको मैं आपको काट के दिख लाती हूं कि कितनी अंदर से क्रिस्पी है यह देखें और अंदर से बिल्कुल स्वाप्ट हो रही है यह देखें भाकर वडी बिल्कुल इसी तरह बनाई जाती है कि अधिया इसे सर्व करने से पहले इस चोटी प्लेट पर इस तरह से हम भाकर वडी को भाकर वडी बनकर तयार है यदि आपको अच्छा लगे तो आप लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इससे सम्मंदित कोई भी जानकारी चाहिए हो तो मुझसे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं कि उसली से निएम नाचे आपको अच्छा भी जानकारी जासे वाइक का बिले चैनल को तो मुझसे टॉण आपको अबदें